नमस्कार विद्यार्थियों, public Montessori senior secondary school के ऑनलाइन क्लासेज में आप लोगों का हार्दिक स्वागत। मैं गोपाल सांकला, हिस्ट्री लेक्चरर, आज जो टॉपिक लेके आया हूँ वो क्लास ट्वेल्थ का है, प्राचीन इतिहास का ही भाग है, सिंधु घाटी सभ्यता, जिसका दूसरा नाम हड़प्पा सभ्यताओं के नाम से भी जाना जाता है। विश्व की प्राचीन सभ्यताओं में से एक सबसे प्राचीन सभ्यता है वो है हड़प्पा सभ्यता। और हड़प्पा सभ्यताओं में बोर्ड एग्ज़ाम में से हर बार छोटे बड़े सवाल आते हैं और कंपटीशन में भी सभ्यताओं से अच्छे सवाल पूछे जाते हैं और विश्व की प्राचीन सभ्यताओं में से एक सभ्यताएं हैं। तो आइए हड़प्पा सभ्यता की शुरुआत करते हैं। सिंधु सभ्यता विश्व की प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है। इस सभ्यताओं का सबसे पहले स्थल के रूप में हड़प्पा की खोज हुई, इसीलिए इसे हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाना जाता है। ये लाइन इम्पोर्टेंट है, ध्यान रखना आप। दूसरी विशेषताएं, इस सभ्यताओं को तीन नाम से भी जाना जाता है। तीन नाम है सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता। इन तीनों शब्दों की अलग-अलग पहचान है। जब भी हम लोग क्लास में मिलेंगे तो आराम से आप लोगों को विस्तार पूर्वक इन शब्दों की व्याख्या करेंगे। जॉन मार्शल ने सर्वप्रथम इसे सिंधु सभ्यता का नाम दिया। आइए और इस सभ्यता को आसान तरीके से किस तरह पढ़ें बिंदुवार। पहला बिंदु हम लोगों का सिंधु घाटी सभ्यता का कालक्रम रहेगा, फिर उसका विस्तार, प्रमुख नगरों के खोजकर्ता, नगर योजना, मुख्य अवशेष, आर्थिक क्रियाकलाप, सामाजिक, धार्मिक और इस सभ्यता का धीरे-धीरे पतन कैसे हुआ। तो आइए सबसे पहले हम लोग निर्धारण करते हैं हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण। इस मत को भी लेकर इतिहासकारों में अलग-अलग मतभेद हैं। कोई काल अलग तिथि निर्धारण करता है तो कुछ इतिहासकार अलग तिथि है जो बताते हैं। जैसा कि इसका नामकरण जॉन मार्शल ने रखा है तो इसी तरह से उन्होंने तिथि भी दी है 3250 ईस्वी पूर्व से 2750 ईस्वी पूर्व। अर्नेस्ट मैके ने भी 2800 ईस्वी पूर्व से 2500 ईस्वी पूर्व, आर ई मार्टिमर व्हीलर ने भी 2500 ईस्वी पूर्व से 1500 ईस्वी पूर्व, जबकि कार्बन चौदह के द्वारा सर्वमान्य तिथि मानी जाती है। उन्होंने 2500 ईस्वी पूर्व से 1750 ईस्वी पूर्व का समय दिया है, जबकि हमारी एनसीईआरटी बुक्स में दे रखा है 2600 ईस्वी पूर्व से 1900 ईस्वी पूर्व। ऐसा भी माना जाता है ये सभ्यता लगभग 400 और 500 वर्षों तक विद्यमान रही है। इसका विस्तार क्षेत्र देख लीजिए। सिंधु सभ्यता का विस्तार त्रिभुजाकार है जो बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किमी में फैली हुई है। और त्रिभुजाकार, जैसा कि आप देखा होगा, त्रिभुज में तीन भुजाएं होती है, पर इसमें कुछ हम लोग कह सकते हैं इनका निर्धारण हम लोगों ने उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम चारों तरफ किया है। देखिए, सबसे पहले उत्तर में स्थित है मांडा, जो अखनूर जम्मू का भाग है। दक्षिण में लें दायमाबाद, अहमदनगर महाराष्ट्र का भाग है। पश्चिम में लें सुतकेंडोर बलूचिस्तान पाक में आया हुआ है। पूरब का भाग लें आलमगीरपुर मेरठ यूपी में आया हुआ है। इस प्रकार इस सभ्यता का लगभग तीन भाग की शुरुआत भारत में इनके छोर हैं और एक छोर है जो हम लोग कह सकते हैं बंटवारा के समय पाक में चले गए। तो उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम इनकी लंबाइयाँ भी निर्धारित की हुई है, अलग-अलग लंबाइयाँ भी है जो विस्तार से अध्ययन में भी आप लोगों को बताई जाएगी। अब है जो हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख नगर हैं उनकी स्थिति देखिए, कौन सा स्थल है, कब उनका उत्खनन हुआ, उत्खननकर्ता कौन है, वर्तमान में वो किस देश में है। जैसे कि इनमें भी कई बार छोटे बड़े सवाल बनते हैं, तो ध्यानपूर्वक देखिए। सबसे पहला स्थल लिया गया हम लोगों ने हड़प्पा। हड़प्पा की खोज हुई थी 1921 में दयाराम सैनी के द्वारा और वर्तमान में स्थल पंजाब पाक में है। दूसरा महत्वपूर्ण मोहनजोदड़ो, इसका उत्खनन वर्ष 1922, रखलदास बनर्जी सिंध पाक में। जैसा कि उत्तर पश्चिम, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम के जो भाग हैं उनका हम लोगों ने अलग-अलग उत्खननकर्ता, उत्खनन वर्ष और वर्तमान स्थिति के बारे में आप लोगों को बताया गया है। और सातवां बिंदु है जो कालीबंगा उन्नीस सौ तिरपन ए घोष यानी अमलानंद घोष, गंगानगर राजस्थान में स्थित हैं। ये भी एक हड़प्पा स्थल है। अब है मुख्य स्थल हड़प्पा स्थल और उनके क्षेत्र। जगह जगह हम लोग देख रहे हैं कि हमारे भारत में कितने क्षेत्र हैं, पाक में कितने क्षेत्र हैं, अफगानिस्तान में कितने क्षेत्र हैं। जहाँ देखिए एक सिंध नदी है, नदी के किनारे आसपास कई सारे हम लोग कह सकते हैं हड़प्पा स्थल है जो विद्यमान है। ये जितने भी हम लोग देख रहे हैं कि हड़प्पा स्थल हुए हैं, उनमें हम लोग कह सकते हैं ये कोई न कोई जो नदी के किनारे हैं। हड़प्पा की जो खोज हुई थी वो रावी नदी के किनारे हुई थी, मोहनजोदड़ो की खोज हुई तो वो सिंध नदी के किनारे हुई थी। इस तरह से हम लोग कह सकते हैं अलग अलग नदियों के किनारे जो इनकी खोज भी हुई थी। कालीबंगा जैसा कि राजस्थान में है तो पुरानी नदी का नाम आप लोगों ने सरस्वती नदी के बारे में सुना ही होगा, या फिर गगर नदी का नाम भी सुना ही होगा, उसे द्वेषवती के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जितने भी हड़प्पा स्थल हैं वो कोई न कोई नदी के किनारे, नदी के आसपास उनकी खोज हुई थी। अब कुछ मुख्य स्थल हैं जो पाक में भी हैं और भारत में भी हैं और एक आदि क्षेत्र एक दो हम लोग कह सकते हैं अफगानिस्तान में हैं। आज हम लोग कह सकते हैं सबसे ज़्यादा हड़प्पा स्थल है जो भारत में है, और भारत में भी हम लोग कह सकते हैं अगर ज़्यादा स्थल हैं तो वह है गुजरात में। तो देखिए क्षेत्र पहला बिंदु ले रखा है अफगानिस्तान, जिसमें महत्वपूर्ण है मुंडीगाक और सुरतुगई। फिर दूसरा बिंदु है बलूचिस्तान, पाक, जो हम लोग कह सकते हैं हड़प्पा स्थल का पश्चिमी छोर यहाँ से शुरू होता है, स्वयं सतुगंडोर इसमें आया हुआ है, मेहरगढ़, बालाकोट। फिर एक सिंध क्षेत्र है पाक, जो मोहनजोदड़ो पूरी तरह नगरीय व्यवस्था, कोटदीजी, चंदुदड़ो, ये हम लोग कह सकते हैं पाक में। फिर पंजाब, पाक, हड़प्पा, रहमान डेरी और जलीलपुर भी है। इसी तरह पंजाब भारत में भी है, रोपड़, बाड़ा और संघोल। हरियाणा पंजाब का मिलता हुआ, पंजाब से अलग हुआ राज्य, जिसमें राखीगढ़, बनावली, मिताथल। फिर बहुत ज़्यादा हड़प्पा स्थल है जो हम लोग कह सकते हैं छोटे बड़े, वो गुजरात में आए हुए हैं। गुजरात में लोथल, रंगपुर, धोलावीरा, रोजदी और कालीबंगा जो राजस्थान गंगानगर में है। इस तरह से हम लोग कह सकते हैं और भी सारे कई स्थल हैं और इन स्थलों का अलग-अलग महत्व, अलग-अलग इन में इनकी पहचान कई जगह हम लोग कह सकते हैं। कोई हड़प्पा स्थल नगरों के लिए प्रसिद्ध हैं, कोई खुदाई में मिली हुई अलग धातुओं के लिए प्रसिद्ध हैं। इनके बारे में भी हम लोग आगे और वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। आप लोग जुड़े रहें ऑनलाइन क्लासेज में। आप सब लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।